There is a very distinguished difference between a professor and a teacher. In the colleges, if you are in a good college, ऐसे कॉलेज जहां आप अच्छे टीचरों के साथ हो, वेल क्वालिफाइड टीचरों के साथ हो, ऐसे कॉलेज जहां आपके पास एक सर्टेन जो क्राइटेरिया होता है उससे उस लेवल से ऊपर के टीचर रखे गए हैं जो कि यूनिवर्सिटीज़ वगैरह के लिए ज़रूरी होते हैं, तो आपको वो डिफरेंस समझना पड़ेगा कि आप ऐसा नहीं है कि आप एक नॉर्मल इंसान के साथ बात कर रहे हो। जनरली क्या होता है, जो प्रोफेसर्स होते हैं, चाहे वो असिस्टेंट, एसोसिएट जो भी होते हैं, उनके लिए क्राइटेरिया होता है। एक प्रोफेसर बनने के लिए आपके पास एक क्राइटेरिया है, you must have PhD in that subject. IITs वगैरह में सब जगह यही है, एन आई टीज़ में यही यही क्राइटेरिया है। अगर आप पीएचडी हो then you can opt this career of this teaching to the undergraduate students. Now, what, what is the meaning of PhD and what is the gravity of PhD? This is a very, uh, this is not just a degree. PhD is not just a simple degree, just like MTech or BTech or MSc or PhD. PhD is a kind of lifestyle. PhD किसी व्यक्ति की लाइफस्टाइल को जितना बॉटम अप कर देती है, जिस तरह से बिल्कुल पलट देती है, उस तरह कोई भी डिग्री नहीं है जो आप समझ लो कि वो होती है। बिकॉज ये डिग्री आपको बिल्कुल रिगरस तरीके से किसी सब्जेक्ट के साथ जोड़ देती है। आप उस विषय की गहराइयों में इतनी ज़्यादा उतर जाते हैं कि आप उस विषय का एक मतलब आप उस विषय के साथ एक अलग तरह से जुड़ जाते हैं। ये एक जनरल परसेप्शन। अगर आप किसी अच्छी जगह से पीएचडी करते हो या उससे ज़्यादा ज़रूरी है आप अगर किसी अच्छे प्रोफेसर के अंडर में पीएचडी करते हो, जब आप पीएचडी करते हो तो आपको एक प्रोफेसर आपके साथ जुड़े होते हैं जो आपको पीएचडी करवाते हैं। बेसिकली वो आपसे रिसर्च करवाते हैं। Why it is called the research, why it is not called the search? New search क्यों नहीं कहते इसको, रिसर्च क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पर आप सिर्फ किसी विषय को समझ नहीं रहे हो, आप खुद को भी एक्सप्लोर कर रहे हो। जब आप पीएचडी करते हो, again with the criteria of with some very good professor, then you are going to explore yourself. आप खुद की खुद की खुद से खोज करते हो। विषय उसका एक माध्यम होता है। You start to know okay, मैं ये जानता हूँ, मैं तो ये जानता नहीं था, मेरा मेरे बारे में ये भ्रम था जो कि अलग है। जब आप अपने जैसे लोगों से मिलते हो तो आप देखते हो, आप देखते हो तनाव सहने की आपकी स्थिति क्या है, नर्व्स कितनी स्ट्रांग है आपके, आपकी विषय के साथ जूझने कितनी क्षमता है, आपकी जुझारूपन कितना है। इन सब तरीकों से गुजर करके आप पीएचडी पाते हो। और जब आप उतना विषय के साथ जुड़ जाते हो ना, तो जब आप ऐसे किसी व्यक्ति के साथ जुड़ते हो तो वो आपको उस विषय के साथ एक अलग तरह की बॉन्डिंग के साथ दिखता है। हमारे लिए, हम लोगों के लिए, जो हम लोगों ने पीएचडी की और with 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 one of the genius person in this country, तो उन्होंने हमको यही सिखाया कि now after successfully completing your PhD you will see that your life style has been change, बदल जाती है। आपको हर चीज़ को देखने का नज़रिया एकदम से बदल जाता है। आप, आप किसी चीज़ को साधारण रूप से देख ही नहीं पाते हो जब तक कि आप उसकी डीपेस्ट की तरफ नहीं जाते हो, आपको सेटिस्फैक्शन नहीं मिलता है। आपके लिए कोई भी खबर, अ, मतलब चीज़ें कम इंटरेस्टिंग लगती हैं आपको, मतलब नॉर्मल चीज़ें कम इंटरेस्टिंग लगती हैं, किसी तरह की चुगलबाजी, किसी तरह की राजनीति की बातें, ये सब कम इंटरेस्टिंग लगती है क्योंकि आपने उससे ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ों को एक्सप्लोर किया होता है। तो फिर आपकी बातें भी उसी तरह से गहराई वाली हो जाती हैं। और you, you, you get now you after completing PhD you get the credit of scientist. Scientist कोई पोस्ट नहीं है कि आप किसी भारत सरकार किसी लैब में हो, काम करो तो आप साइंटिस्ट होंगे। आपको साइंटिस्ट का पद नहीं मिलता। जैसे आप, आप खुद को कर्नल नहीं कह सकते जब तक आप भारत सरकार आपको कर्नल ना बनाए। आप खुद को ब्रिगेडियर नहीं कह सकते जब तक भारत सरकार आपको ब्रिगेडियर ना बनाए। लेकिन आप अपने आप को साइंटिस्ट कह सकते हो अगर आप पीएचडी की हो, बिकॉज पीएचडी के दौरान आपने जो कुछ भी किया है वही आप, वही, वही बीइंग अ साइंटिस्ट होता है और कुछ अलग चीज़ नहीं होती है। और फिर वो एटीट्यूड आपको हर जगह दिखाई पड़ता है। मेरा कहने का पॉइंट ये था कि आप इंजीनियरिंग कॉलेज में हो या आप, आप जब इंजीनियरिंग कर रहे हो तो जैसे जैसे आप बढ़ते जाओगे आपकी कॉपी का एवेल्युएशन प्रोफेसर्स करते हैं जो, जो कि एक सर्टेन लेवल के हैं, तो वो उस विषय के साथ बहुत ही ज़्यादा आत्मीयता के साथ जुड़े हैं, इमोशनली एंगेज्ड हैं, उनका एक बहुत ही सीरियस अफेयर है उसके साथ। एक आपकी अलग सोशल लाइफ है, एक आपकी अलग लाइफ है। तो आप उस सब्जेक्ट के साथ इतना स्ट्रांगली इमोशनली इंटेंगल्ड होते हो, और ऐसे में कोई बच्चा, बच्चों की भीड़ में जब कुछ साधारण से आंसर आ रहे हैं, एक आंसर बहुत सटीकता के करीब होता है ना, तो एकदम से मन प्रसन्न हो जाता है और अपने आप मुंह से वाह निकलता है, हाथों से नंबर मिल जाते हैं। इसीलिए, इसीलिए थोड़ा सा ये कहना अरे उनको कुछ नहीं आता, अरे वो समझा नहीं पाते हैं, ये गलत चीज़ है, ये नहीं समझ। हाँ, ये हो सकता है कि उनका कम्युनिकेशन, उस सब्जेक्ट को जानना आपके लिए थोड़ा सा वो हो जाता है। अच्छा, जब मैं, अ, जब मैं पढ़ता था तो एक परसेप्शन होता है, अरे वो तो एक्सपर्ट हैं, एक्सपर्ट्स नोट्स लेके आते हैं। मैं देखता था मेरे जो प्रोफेसर थे वो हमेशा एक नोट्स हाथ, कुछ नोट्स ले, लेके आते थे अपने हाथ में, और जब पढ़ाते थे वो नोट्स को देखते थे और उसको पढ़ाते थे। तो हम लोग कहते थे अरे इनको आता नहीं, जस्ट जैसे जो बाल बुद्धि होती है इनको तो आता ही नहीं कुछ, तो नोट्स लेके पढ़ा रहे हैं। तो अब धीरे धीरे जब समय बीता और थोड़ा सा उनके साथ अफेक्शन हुआ, फिर खैर एमएससी हो गई, मास्टर हो गया, तब तो हिम्मत नहीं पड़ी पूछने की। फिर जब रिसर्च कर रहे थे तो हम देखते थे कुछ प्रोफेसर्स, मतलब प्रोफेसर मतलब तीस साल हो गए उनको पढ़ाते हुए, they have their own notes, और वो उसको देखते थे और पढ़ाते थे। तो एक बार पूछ लिया हमने सर से, सक्सेना सर थे, उन्होंने कहा सर आप नोट्स लेके पढ़ाते हैं तो आ, आ, मतलब थोड़ा एम्बैरेसिंग नहीं लगता है कि बच्चे क्या सोचेंगे? तो उन्होंने कहना देखो बेटा ऐसा है, आ, मुझे तीस साल तो पढ़ाते हो गया ये सब्जेक्ट, ये इस तरह के सब्जेक्ट, और उससे पहले से मैं लगभग लगभग सत्ताईस अट्ठाईस साल से तो मैंने खुद पढ़ा है इसको नौकरी करने के दौरान सब। तो अब मैं साठ बासठ साल का हो रहा हूँ, रिटायर होने वाला हूँ। मेरे साथ हमेशा ये दिक्कत होती है कहीं मैं बह ना जाऊँ भावनाओं में। कहने का मतलब ये है कि ऐसा ना हो जाए कि हम बच्चों को उस विषय के साथ, चूँकि हम इतना ज़्यादा हमारा स्ट्रांग से अफेयर है उस सब्जेक्ट के साथ, कहीं ऐसा ना हो कि उनके सब्जेक्ट से ज़्यादा पढ़ा दें, पता लगा कि बच्चे बच्चों का समय उसी में लग गया। तो मैं बीच बीच में नोट्स देखता रहता हूँ कि बस यहीं रुकना है हमें, बस ये रुक जाना है, बस इससे ज़्यादा नहीं बताना है। तो ये जो ये जो नोट्स हैं ये इसको देख के हम पढ़ा नहीं रहे हैं, बल्कि इसको देख करके हम ब्रेक लगा रहे हैं कि बस इतना बताना है। अगर उस नोट्स में लिखा है कि बस वेव फंक्शन का ये वेव फंक्शन का ऑर्थोगोनलिटी डिस्कस करनी है, तो बस वही ऑर्थोगोनलिटी डिस्कस कर रुक जाना है। उसके बाद अगला टॉपिक सिलेबस का शुरू कर दिया। तो मैंने सारा सिलेबस को यहाँ लिख रखा, उसके टॉपिक इतना इतना बताना है। तो ये सुन करके I was just मतलब बुम, अच्छा ओके, कितने मतलब कितनी छोटी सोच होती है। और हमने बताया सर अरे कोई बात नहीं, बच्चे सोचते कि बच्चों की तो बाल बुद्धि होती है, और क्या होती है बाल बुद्धि? यही बाल बुद्धि ही तो थी कि हनुमान जी उड़ के गए, सूर्य को मुंह में भर लिया, जो हमारी धर्म ग्रंथों में लिखा है। तो एक महाबली जो थे उनके पास बल था, लेकिन उस बल का उपयोग क्या किया, उन्होंने सूर्य को मुंह में भर लिया। ये बाल बुद्धि होती है। और ठीक है, आप सोच रहे हो यही बड़ी बात है, आप किसी के बारे में कुछ सोच रहे हो, अपने टीचर के बारे में सोच रहे हो, ये बहुत बड़ी बात है। So I was very much okay, ये होता है। हाँ, उनका ये कहना था कि देखो इस तरह टीचर को जज करने बैठे हो, कौन जज कर रहा है टीचर को, जो कि कुछ किसी लायक का नहीं, उसको किताब पढ़ने से कोई मतलब नहीं, उनको क्लास पढ़ने से कोई मतलब नहीं, उनको बैठ कर खाली नवाबी झाड़नी है कि देखो ये टीचर आया, इनको ये नहीं आता, इनको वो नहीं आता, ये नोट्स लेके आते हैं, ये पता नहीं कैसे नौकरी पा गए। अरे ऐसे इतनी तुम्हारी स्तर होती बुद्धि की कि तुम उनको जज कर सकते, तो फिर तो ये तो हमारे लिए एक बड़ी बहुत बड़ी बात है कि हमें एक ऐसा चेला मिल गया है जो हमसे बड़ा ज्ञानी और हमको जज कर रहा है। तो हमारी उपलब्धि है कि हमने ऐसा चेला बना दिया।
तो जैसे जैसे हम लोग बढ़ते रहते हैं ना, अपनी अपनी ग्रोथ को, ग्रोथ में जाते, आगे बढ़ते हैं, तो हम देखते हैं कि स्टूडेंट टीचर रिलेशनशिप कितना ही ज़्यादा अफेक्टेड है, कितना ज़्यादा इन्फ्लुएंस है एक दूसरे से। हम अपने टीचर को देखते हैं तो बहुत कुछ सीखते हैं, और ऐसे टीचर्स ही थे जिनको देख देख के ये टीचिंग का एक्चुअल टीचिंग क्या होती है, what is the meaning of real teaching, वो समझ में आती है। मैं इस चीज़ को थोड़ा सा समय देके इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मुझे आ, यकीन है कि जितने लोग ये चीज़ देख रहे होंगे, जितने लोग ये लेक्चर सुन रहे होंगे, जो पढ़ रहे हैं, उसमें से आप लोगों में से बहुत लोग सोच रहे होंगे कि मैं टीचिंग करियर को अडॉप्ट करूंगा। Now now we have a very good platform of YouTube, और यूट्यूब पे तो हम कोई भी टीच कर सकते हैं, कोई भी आकर के टीच कर सकता है।